तो दोस्तो अगर आप Redmi Note 7 7S, Redmi Note 5 5 Pro, Redmi 5A, Redmi Note 4, Redmi 4 and Redmi Y2 के यूजर हैं तो आपको अपडेट अभी तक क्यों नहीं देखने को मिली है तो दोस्तो सारी इंफोमेशन देने वाला हूं इस वीडियो में वीडियो के साथ बने रहिएगा अगर वीडियो पसंद आएगी तो दोस्तो वीडियो के एक लाइक देकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो दोस्तो यहाँ पर पहले बात कर लेते हैं Redmi Y2 के लिए तो दोस्तो यहाँ पर जो Redmi Y2 का हुआ है तो यहाँ पर इसकी जो अपडेट है उसे थोड़ा सा यहाँ पर रोक दिया गया है तो यहाँ पर अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Change Log जो है वो यहाँ पर अब जो है वो ब्लॉक कर दी गई है तो यहाँ पर कुछ इस परकार की News है कि जो अपडेट है वो suspended कर दी गई है Redmi Y2 के लिए यहाँ उसे थोड़ा सा अभी रोक दिया गया है पर जल्दी अपडेट देखने को मिलेगी पर दोस्तो अभी जो है उसे रोक दिया गया है कुछ बग्स की वज़ा से क्योंकि दोस्त अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Redmi Note 7 & 7S के बारे में तो यहाँ पर दोस्तो मैं आपको दिखा रेता हो Redmi Note 7S & 7S के बारे में क्योंकि दोस्तो यहाँ पर जो है मेरे नोट 7 & 7S है नहीं क्योंकि मेरे गर में को है यूज कर रहा है तो उनके पास iPhone अभी तो मेरे आप मेरी व दिखा रही है इसका मतलब ये भी suspended हो सकती है तो दोस्तो इसी लिए Redmi Note 7 and 7S में अभी तक update fully rollout नहीं होई है कुछ bugs की वज़ा से तो दोस्तो ये सारी information हो गई यहाँ पर Redmi Note 7 and 7S के बारे में Redmi Note 5 Pro का भी दोस्तो कुछ ऐसा ही हाल है तो अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर मैं change log में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं change log यहाँ पर locked हो चुकी है तो दोस्तो Redmi Note 5 Pro में भी update suspended हो सकती है और यहाँ पर कुछ bugs की वज़ा से इसलिए यहाँ पर दोस्तो डिले आ रही है और दोस्तो अगर हम यहाँ पर बात करें बाकी devices की जैसे की Redmi Note 4 हो गया Redmi 4 and Redmi 5A and Redmi Note 5 तो दोस्तो यहाँ पर schedule के अनुसार Redmi Note 5 को पहले update देखने को मिलेगी उसके बाद Redmi 5A को उसके बाद Redmi Note 4 and Redmi 4A पर दोस्तो शोमी यहाँ पर बताता नहीं है अब किस device में update आएगी पर दोस्तो जल्द ही हमें Tuesday तक दोस्तो next week Tuesday तक सभी devices में update देखने को मिल जाएगी तो hopefully दोस्तो थोड़ा सा wait करते हैं देखते हैं कि क्या होता है तो यहाँ पर यह सारी information थी दोस्तो यहाँ पर all the devices के बारे में hopefully आपको यह वीडियो पसंद आई होगी